बड़ी खबर भागलपुर से, जहां पुलिस लाइन के सी बी अड़तीस नंबर क्वार्टर में रह रही सिपाही नीतू कुमारी सहित घर के पांच लोगों का शव बरामद किया गया है। नीतू कुमारी ने दो बच्चे और उनकी सास का गला काटकर हत्या कर दी। वहीं नीतू कुमारी की ईंट से कूच कूच कर हत्या की गई है। वहीं पति पंकज का शव पंखे से लटकता हुआ बरामद किया गया है। घटना की जानकारी मिलने के बाद डी आई जी विवेकानंद और एस पी आनंद कुमार सहित कई थाने की पुलिस मौके पर पहुंचकर इस मामले की छानबीन में जुट गई है। वहीं एफ एस एल की टीम को भी जांच के लिए बुलाया गया है। डी आई जी ने कहा है कि सुबह जब दूध देने के लिए दूध वाला यहां घर पहुंचा तब दरवाजा नहीं खुला और इसके बाद लोगों ने दरवाजे को तोड़ा तो पांचों लोगों के शव घर में पड़े हुए थे। घटनास्थल से सुसाइड नोट भी बरामद किया गया है, जिसमें पति पंकज ने लिखा है कि नीतू ने दोनों बच्चों और मां की हत्या की है, जिसके बाद उसने नीतू की हत्या कर दी और खुद भी सुसाइड कर लिया है। वहीं पुलिस का यह भी कहना है कि मामला प्रेम प्रसंग का भी सामने आ रहा है, जिसे लेकर नीतू और उसके पति में बराबर झगड़े होते थे। कई बार ये झगड़ा सड़कों पर भी लोगों को देखने को मिला। फिलहाल पुलिस अब इस मामले की गहनता से जांच में जुट गई है।
कांस्टेबल नीतू कुमारी का आवास बंद था। सवेरे दूध देने के लिए आया हुआ था दूध वाला, तो दरवाजा नहीं खुलने पर जो है पड़ोसियों द्वारा दरवाजा जो है खोला खोला गया, धक्का मार कर कर खोला गया। अंदर में जो है चार शव पाए गए हैं जिनका गला रेता हुआ है, जिसमें उनके दो बच्चे जो कि पाँच छः साल के उम्र के हैं, महिला कांस्टेबल नीतू कुमारी और उनकी सास जो है, ये चारों का गला रेता हुआ अवस्था में पाया गया है और उनके हस्बैंड जो है उनका शव जो है हैंगिंग अवस्था में पाया गया है। घटनास्थल से एक सुसाइड नोट भी बरामद हुआ है, जिसमें हस्बैंड ने उल्लेख किया है कि नीतू कुमारी ने बच्चों और उसकी मां को मार डाला और उसके बाद प्रतिक्रियावश इसने नीतू कुमारी को ईंटे से और ईंटे से कूच कूच कर तथा चाकू मार करके हत्या कर दिया और अपने भी सुसाइड कर लिया।
और इस घटना के बाद अब सवाल ये कि पुलिस लाइन में पांच लोगों की मौत का आखिर राज क्या है? क्या सिपाही ने प्रेम प्रसंग में हत्या की? क्या सिपाही के पति ने हत्या की साजिश रची थी? मां, पत्नी और बच्चों की हत्या के पीछे का सच क्या है?